नमस्कार दोस्तों, AMT Classes online में आपका स्वागत है। सभी मात्राएं आपने सीख ली होगी और सभी अभ्यास आपने कर लिया होगा। ये एक कहानी का टेस्ट है, तो सभी शब्दों को अच्छे से सुने और उन्हें लिखने की कोशिश कीजिएगा। ध्यान रहे कि पूरे वाक्य को एक बार सुनना है और एक बार सुनकर लिखना है। इससे आपकी लिखने की आदत बनेगी, आप चीज़ों को जल्दी जल्दी लिख पाएंगे। तो आज की कहानी हमारी है जिसका शीर्षक है पैर की जंजीरें। ठीक है, तो कहानी को शुरू करते हैं। एक आदमी कहीं से गुजर रहा था, तभी उसने सड़क के किनारे बंधे हाथियों को देखा और अचानक रुक गया। उसने देखा कि हाथियों के अगले पैर में एक रस्सी बंधी हुई है। उसे इस बात का बड़ा अचरज हुआ कि हाथी जैसे विशालकाय जीव लोहे की जंजीरों की जगह बस एक छोटी सी रस्सी से बंधे हुए हैं। ये स्पष्ट था कि हाथी जब चाहते तब अपने बंधन तोड़ सक तोड़कर कहीं भी जा सकते थे, पर किसी वजह से वो ऐसा नहीं कर रहे थे। उसके पास खड़े महावत से पूछा कि उसने पास खड़े महावत से पूछा कि भला ये हाथी किस प्रकार इतनी शांति से खड़े हैं और भागने का प्रयास नहीं कर रहे हैं। तब महावत ने कहा, इन हाथियों को बचपन से ही इन रस्सियों से बांधा जाता है। उस समय इनके पास इतनी शक्ति नहीं होती है कि इस बंधन को तोड़ सके। बार बार अभ्यास करने पर भी रस्सी ना तोड़ पाने के कारण उन्हें धीरे धीरे यकीन हो जाता है कि वो इस रस्सियों को तोड़ नहीं सकते, और बड़े होने पर भी उनका ये यकीन बना रहता है। इसलिए वह इसलिए वो कभी इसे तोड़ने का प्रयास ही नहीं करते। आदमी आश्चर्य में पड़ गया कि ये ताकतवर जानवर सिर्फ इसलिए अपना बंधन नहीं तोड़ सकते क्योंकि वो इस बात में यकीन करते हैं। इन हाथियों की तरह ही हम में से कितने लोग सिर्फ पहले मिली असफलता के कारण ये मान बैठते हैं कि अब हमसे ये ये काम हो ही नहीं सकता, और अपनी ही बनाई हुई मानसिक जंजीरों में जकड़े जकड़े पूरा जीवन गुजार देते हैं। याद रखिए, असफलता जीवन का एक हिस्सा है और निरंतर प्रयास करने से ही सफलता मिलती है। यदि आप भी ऐसे किसी बंधन से बंधे बंधन में बंधे हैं जो आपको अपने समय अपने सपने सच करने से रोक रहा है, तो उसे तोड़ डालिए आप हाथी नहीं इंसान हैं। ये पूरी कविता आपने सुनी होगी, इसमें बहुत सारे कठिन शब्द आए होंगे जिसको आप नहीं लिख पाएंगे। इसके बाद आपको इसका उत्तर मिलेगा, उस उत्तर को ध्यान से चेक करिएगा। अगर कहीं में से की गलती हो जाए तो कोई बात नहीं है, आप अपने हिसाब से उस वाक्य को भी लिख सकते हैं। और इस कहानी को दोबारा अपने शब्दों में भी लिखने की कोशिश कीजिएगा। जब उत्तर मिले उसके बाद एक तरफ जो आपने लिखा है अगर वो गलत है तो एक तरफ गलत लिखना है और एक तरफ सही लिखना है। और इसी तरह कई और कहानियों का आप अपने हिस-, हिसाब से भी अभ्यास कर सकते हैं। हमारा काम आपको बेसिक ज्ञान देना था, बेसिक सिखाना था, आपको मजबूत बनाना था मात्राओं को लेकर। इसके बाद आप इसी तरह की कहानियों का, कविताओं का अभ्यास करेंगे तो आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ेंगे। गलत शब्दों से वाक्यों का अभ्यास भी ज़रूर कीजिए, ठीक है। तो मिलते हैं हम फिर अगले ऑडियो टेस्ट में।